नवस्कार दोस्तों श्रीकी स्टर्डी ट्यूब्स में आपको स्वागत हैं आज हम लोग देखें कुछ परसेंटेज के बेसिक क्वेसें जो हमारे आर आर बी जे रेलवे एंटी पीसी ग्रूप डी ससी और पेंग की एकजाम में बहुत महत्रपुन हैं चलिए सुरू करते है पहला कोशन नुबर वान आज हम लोग देखते हैं शिस्टीन टूबए तरी परसेंटेज अवे नमबर इड़ेट इट्सेल दे रिजल बिकाम 4956 फान दो ओरिजिनल नमबर तो इसको हम लोग ऐसे करते हैं शिस्टीन टूबए त्री यह जो है परसेंटेज इसको हम लोग वान वाई 6 हुआ इसको एक नमबर है इसको इसी के साथ एड़ेट इटसेल करते हैं दो नमबर बनता हो 7 होता है तो डिजल बिकाम 7 तो यह एक सेवें यूनित लेकर चलते हैं हम लोग सेवें यूनिट अगर 49456 के एक्वल होता है तो हमारा वन यूनिट होगा इसको सेवे हाइट करते हैं तो 77 जा 49 और 78 जा 56 वान यूनिट हमारा 708 होता है तो इसमें हमारा पूछा है find the original number तो यह हमारा original number है ठीक है तो 708 को अगर हम लोग 6 से इन्टू करेंगे तो हमारा original number निकल जाएगा जो होगा 4248 इस कोशन का एंसर है 4248 चलिए हम लोग अगले कोशन बजाते हैं अगला कोशन बोल रहा है इफ 6 2 by 3 percent of a number is subtracted itself then the result become 5670 find the original number तो 6 2 by 3 percentage का जो fraction होता है 1 by 15 होता है ओके तो इसमें जो हमारा original number है यह 15 है ठीक है तो इसमें बोला है subtracted itself मतलब 15 को one से subtract करते हैं तो जो result बनेगा 14 ठीक है तो इसको 14 यूनिट लेते हैं 14 यूनिट अगर हमारा 5670 है तो वन यूनिट जो हमारा निकलेगा इसको 14 से डिवाइट करेंगे तो 405 ओके दोस्तों तो 4045 हमारा वन यूनिट हो रहा है ओरीजनल नंबर जो हमारा इसके साथ इंटू कर सकते हैं तो 4045 को 15 से इंटू करते हैं तो जो हमारा रिजल्ट आएगा 6075 यह है हमारा ओरिजनल नंबर अगर आपको इसमें कोई दिक्कत आ रही है तो हमारे कॉमेंट करके पूस सकते हैं तो देखते हम लोग अगला कोसें कोसे नंबर थ्री 11 1 by 9% of a number is added with itself then the result become 900 find the original number तो 11 1 by 9 का अगर fraction में देखे तो 1 by 9 होगा 9 जो हमारे यह ओरिजनल नंबर है यहां बोला added itself तो 9 के साथ 1 करते है 8 हमारा जो result आएगा 10 तो 10 unit equal to 900 then one unit equal to 90 ओके दोस्तों इसको हम लोग 10 से डिवाइड किये हैं तो वन यूनिट आया है तो अगर हमारा one unit 99 original number 9 है तो इसके साथ हम लोग इंटू कर जाकते हैं 9 into 90 तो रिजल जो आएगा 810 यह हमारा original number है ठीक है अगर आपको समझ मेरा तो कमेंट किजिए चलिए देखते हैं question number four question number four है if 64 is added in a number then the number becomes 157 upon one by seven percentage of itself find the number ओके दोस्तों if 64 added in a number one by five one by 157 upon one by seven percent का अगर हम लोग edit itself तो seven से four अगर हम लोग eight करते हैं तो जो रिजल बन रहा है 11 तो यहां four तो four जो है यह हमारा कितना बराबर होगा 64 के बराबर होगा ठीक है और one unit कितना होगा इसका 16 इसको हम लोग four से डिवाइड किये तो one unit equal to 16 हो है तो जो हमारा original number है ठीक है original number जो हमारे seven है यह निकालना हमें ठीक है number तो seven इसको 16 into seven हम लोग करेंगे तो जो हमारा original नमाएगा 112 ठीक है यह आपको समझे आया इसका answer होगा 112 इसको अगर हम लोग long method मैं करना चाहें तो ओ मैं आपको करके दिखा रहा हूं long method देखिए किसी number को हम लोग लेट भी number भी x लेते हैं ठीक है ओके अब x लिए x के साथ 64 8 किया जा ठीक है उसी number के साथ तो 64 8 कि हम लोग उसके बाद equal to x into okay 157 अपन 1 by 7% ठीक है तो जो हमारा यह निकल क्या आ रहा है x प्लस 64 और इसको अगर हम लोग कर रहे हैं तो इसका जो फ्रेक्शन होगा यह हमारा x into 11 by 7 ठीक है तो अगर यह हमारा 11 वैसे हो तो हम लोग x को उदर लेके जाते 64 इकल डूँ 11 x माइनस 7 माइनस एक्स ठीक है तो इसको अगर हम लोग कर रहे हैं ठीक है तो इसका जो एंसर आएगा फोर अपन सेवन एक्स ठीक और 64 तो इसको डिवाइड देते हैं तो यह हमारा चला जाएगा 16 टाइम्स ठीक है तो नंबर जो हमारे एक्स निकालना है तो 16 इंटो 16 16 इंटो 16 16 इंटो 7 तो यू नमबर हमारा निकल गायेगा 100 तो यह जो इसका एंसर है चले देखते है अग्ला कोशन इसका अगर हम लोग फ्रेक्शन देखे 449 का ठीक है तो इसका फ्रेक्शन जो होता है 40 अपन 9 ठीक है दोस्तों तो इसमें क्या बोला है 930 1 एद इन नमबर देन नमबर विक्वंस इत्से तो इसमें जो एड हो रहा है ठीक है यह 9 जो है हमारा ओरिजिनल नमबर है 40 माइनस 9 करते हैं तो हमारा 31 आता है ओके तो इसके साथ एड हो एन के साथ 31 तो 40 हो रहा है तो यह जो नंबर है वह हमारा 31 unit equal to 930 ठीक है तो वन यूनिट अगर हम निकालते हैं तो 30 आता है इसको इसका साथ डिवाइड करके तो वन यूनिट 30 आ रहा है original नंबर हमारा 9 है तो इसके साथ हम लोग इंटू कर सकते हैं 30 इंटू 9 तो जो हमारा नंबर आएगा नोठीक साथ है 270 यह हमारा उरिजनल नंबर ठीक है चली वरते अग्ले को सब्सक्राइब अविड लैंठ अफ एक टेंगल इंक्रीज वर थाटी सेवन बयर तू परसें इस ब्रेट इस डिक्रीज बेर ट्वेंटी परसेंट फाइंड द चेंजेस इन एरिया विए एधिर लैंध इन टू परेथ क्या बोला है 37 वन बयर तू परसें जो है वह हमारा इंक्रीश करता ह टुरती सब आपना में परसंट का जो अपर प्रेक्शन होता ओव एक होता है इसके साद इट यह हमारा और यह हमारा प्रेजिनल है इसमें कितना हुआ थरे टाइमस तो एक टुम बेट कर ट्वैंटी परसंट करते हैं तो 1 by 5 अथा तो प्रेफ में हमार फाइफ कितना हो डिक्रीज ओन वह डिक्री इस ने फोर तो इसको ळोगी इंटो करते हैं ये एट फाइप से फोर्टी कि ओके और 11404 कितना का इंक्रेमेंट हुआ फोर का किसके रेस्पेक्ट के 40 के रेस्पेक्ट में तो फोर ऑपन 40 इन्टू हंट्रेड अगर हम लोग करें तो यह जो हमारा 10 परसेंट का चेंज ऐसा है ठीक है इसका प्लों इसके लिए चलिए बरते हैं अगले कौसन पर अगला कौसन नमर्टेंज इफ दसाइड आप स्कॉर्ड इइंक्रीज पर्टी पर्सेंट फाइंड पर्सेंट चेंज इन एरिया इस्कॉर्ट का इरिया जो होता हमारा अरिया आप स्कॉरर कि इसक्वायर ओके ठीक है तो 40 परसेंट का दराव फ्रेक्शन करते हैं तो 215 तो साइड जो हमारा यह है ठीक है का इंक्रीज फेटि परसेंट कि कि इसक्या इसक्वाय करते हैं तो 17 आता ठीक है तो सक्वायर का अब हस्कि है इस्कोयर है तो फाइब को अगर हम लोग स्क्वाइर करते हैं तो 25 आता है और सेवेन को स्क्वाइर करते हैं तो 49 आता है कितने का चेंज़े सारे इसमें 24 का किसके रेस्पेक्ट पे 25 के रेस्पेक्ट पे 24 ऑपन 25 इन्टू हंड्रेट करते हैं तो इसका जो एंसर आएगा 96 परसेंट का चेंज़े सब्सक्राइब करें जिससे आने वाले फ्यूचर में आपको इसके अगले पार्ट और भी सारे टोपिक के कोशन कवर की जाएंगे ओके थेंक यू दूस्तों